मिडिल इस्ट में इसराइल हमास की युद्ध की वज़े से हालात पहले ही खराब थे इसके बाद इरान के भीषण मिसाइल हमलों से मिडिलीस जंग के मैदान में वदल गया इसराइल के दमिश में इरानी दूतावास पर हमले के बाद इरान ने पलटवार किया और फिर इसराइल ने एक और हमला कर दिया इस्राइल ने इरान को कमजोर करने के लिए परमाडू सयत्रों को निशाना बना कर इस फहान शहर में न्यूक्लियर प्लांट को निशाना बनाने के लिए मिसाईले दागी और अब ये जंग यही नहीं रुकी है दूसरी तरफ इरान अंदर ही अंदर कुछ ऐसा कर रहा है जिसका अंदाजा खुद इसराइल को भी नहीं है जी हाँ इस खबर ने इसराइली पीम नेतन्याहू की चिंता को बढ़ा दिया है दरसल इसलामिक रेवलुशनरी गार्ड कॉप्स के टॉप कमांडर प्रिगेडियर जनरल अमीर अली हजिजा देह ने चौकाने वाला खुलासा किया है एक टीवी चैनल को दिये गए अपने एक इंटर्व्यू में उन्होंने बताया पिछले महें ने इसरायल के खिलाफ जवाबी हमलों में इरान ने अपने पूरे सैनेबल का केवल एक अंच ही इस्तमाल किया था इसरायली शाशन के खिलाफ कारेवाई करने के लिए जो कुछ भी तयार किया गया था उसका केवल 20 प्रतिशत ही उप्योग करके सूपर पावर देशों और उनके सहयोगियों के खिलाफ खड़ा था IRGC के कमांडर ने इसरायल की मदद करने आगे आए सूपर पावर देश अमेरिका के बारे में भी जिक्र किया उन्होंने इस बात पर जोर दिया इसरायल ने इरान के हमलों का मुकाबला करने के लिए अपने सभी सैनेबल जुटाए और अमेरिका ने भी इसरायल के समर्थन में अपने विमान, क्रूजर और एरक्राफ्ट कैरियर तैनात किये उन्होंने कहा कि इस्राइल ने अपनी सारी ताकत का इस्तमाल अभी नहीं किया है इस्राइल और उसके सहयोगियों ने इरान का मुकाबला करने के लिए अपनी सारी ताकत एक कर दी अमेरिका जिसने पहले दावा किया था कि उसका दखल करने का कोई इरादा नहीं था वो इस्राइली शाशन की मदद करने आ गया लेकिन आयार जीसी के टॉप कमांडर बिगेडियर जनरल आमिर अली का दावा सच है तो इस्राइल की मुश्किले बढ़ सकती है क्योंकि इस्राइली सेना ने जिस तरह इराइल के भीतर घुश कर प्रतिरोधी समू की अंडरग्राउंड सेन ठीकानों पर एक बड़ा ड्रोन हमला किया उससे अब इराइल के वे इस्राइल पर हमले का खत्रा बढ़ गया है फिलहाल तो इराग का प्रतिरोधी समुही इसरायल के सैन निठीकानों पर हमला कर रहा है ये हमला इसरायल के एलिट बंदरगाँ पर आईडियाफ के एक सैन निठीकाने पर किया गया था इसराइल और इरान के जगड़े की वज़े से आज पूरा मिडिल एस्ट जंग के मुहाने पर खड़ा है